हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कीजिए मेरा YouTube channel Rsgio24 की लेटेस्ट अपडेट और ट्रेनिंग के लिए और नोटिफिकेशन बेल ऑन रखिए ताकि कोई भी यूज़फुल वीडियो मिस ना हो।
हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम देखेंगे फ्रेंड्स के Rsgio24 में वर्क करने के टर्म्स एंड कंडीशन क्या है। वर्क करने के लिए फ्रेंड टर्म्स एंड कंडीशन की समझ होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर टर्म्स एंड कंडीशन आपको पता नहीं होगा तो आप खुद भी कंफ्यूज रहोगे और टीम भी कंफ्यूज रहेगी। तो फ्रेंड्स टर्म्स एंड कंडीशन अच्छे से समझ लीजिए। आज इस वीडियो में पूरा देखेंगे कि टर्म्स एंड कंडीशन क्या है, वो भी पूरे डिटेल में समझेंगे कि मान लीजिए कोई यूज़र है, वो एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी से कितने आईडी बना सकता है, एक मोबाइल डिवाइस में कितनी आईडी बना सकता है, ठीक है। हम अगर मिस कर देते हैं अपना एड व्यू तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा हमारी अर्निंग पर, ठीक है। उसके बाद हमें रिडीम कब मिलेगा, उसके लिए क्या कंडीशन है, वो अपना विड्रॉल कब लगा सकते हैं, उसके लिए क्या कंडीशन है। प्लस टीम में एक से तीन लेवल के अर्निंग कब स्टार्ट होगी, या फिर तीन से आगे के लेवल जो है चार पाँच छः सात उसकी अर्निंग कब स्टार्ट होगी, ठीक है। उसके बाद हमको सेल्फ टास्क जो मिलते हैं उसको देखने के जो हमारी क्राइटेरिया है उससे हमें कब फ्रीडम मिलेगी, मतलब कि हम हमको एक लेवल पे आके सेल्फ टास्क नहीं करने होते हैं, ठीक है। वो लेवल हमारा कब आएगा, जब हमें सेल्फ टास्क नहीं करेंगे तो भी हमको टीम की अर्निंग मिलेगी, ठीक है। तो इन सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देखेंगे, तो इसको बहुत ही अच्छे से ध्यान से देखिएगा। हर एक कंडीशंस को मैं डिटेल में समझाने जा रहा हूँ, तो बहुत ही ज़रूरी है। तो ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इस वीडियो को पूरा देखें। लेकिन सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आर के सारे वीडियो आपको सिंपल लैंग्वेज में मिलते रहे और आर की कोई भी अपडेट मिस ना होकर फ्रेंड। ओके, तो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड कंडीशंस एंड टर्म्स। तो फ्रेंड्स ये है सारी टर्म्स एंड कंडीशन जो प्लान पीडीएफ में दे दी गई है। पहले आप इसको अच्छे से एक बार रीड कर लीजिए। इसी टर्म्स एंड कंडीशन को मैं इस वीडियो में डिटेल में समझाने जा रहा हूँ, तो एक बार अच्छे से इसको रीड जरूर कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहली कंडीशन है friend, user must be registered with unique mobile number and email ID, यानी कि एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी से एक ही Rsgio24 की आईडी बनेगी। यानी कि एक ईमेल आईडी और एक मोबाइल नंबर है, एक ही बार यूज़ हो सकता है एक Rsgio24 की आईडी बनाने के लिए, दूसरी बार बनेगा ही नहीं और आप बना भी नहीं सकते। तो एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी से एक ही Rsgio24 की आईडी साइन अप होगी। फ्रेंड नेक्स्ट कंडीशन है one ID open in one mobile device, यानी कि एक मोबाइल में एक ही आईडी ओपन होगी। अगर आप दूसरी आईडी ओपन करने की कोशिश करोगे तो वो फेक वर्क माना जाएगा और आपकी आईडी ब्लॉक भी हो सकती है। तो एक मोबाइल में सिर्फ एक ही आईडी ओपन होगी और एक ही आईडी लॉगिन होगी, तो दूसरी आईडी लॉगिन ना करें। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट कंडीशन है विड्रॉ लेने के लिए आपको केवाईसी करना ज़रूरी है। केवाईसी मतलब नो your customer, यानी कि आपको अपना पान कार्ड सबमिट कर देना है, एप्लीकेशन में ही मेनू है वहाँ पर, ठीक है। और आप जब अपनी आईडी बनाओ तो जो अपना पान कार्ड में नाम है उसी नाम से आईडी बनाओ ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। और अगर आपके पास पान कार्ड नहीं है तो पान कार्ड पंद्रह दिन में निकल जाता है, तो पान कार्ड निकलवा लीजिए। और अपनी आईडी जब बनाओ तो वही नाम डालना जो जो आप अपने पान कार्ड में डलवाओगे। तो विड्रॉल लेने के लिए केवाईसी ज़रूरी है क्योंकि आर एस जी ओ हंड्रेड परसेंट लीगल तरीके से वर्क करती है। आपको अपना टी डी एस भी रिटर्न मिलता है, डिडक्शन होता है बैंक में जब ट्रांज आप विड्रॉल लगाते हो, और वो आपको जब अपना I I T R return file करते हो तो वापस मिलते हैं। तो हंड्रेड परसेंट लीगलिटी के साथ कंपनी वर्क कर रही है, तो हमें भी उसी तरह लीगलिटी के साथ अपनी आईडी बनानी है। तो के वाई सी कंपलसरी है, उसके लिए पान कार्ड आपको सबमिट करना है और आईडी का नाम और पान कार्ड का नाम दोनों मैच होना चाहिए। तो ये बहुत ही ज़रूरी कंडीशन है एक। फ्रेंड, जो नेक्स्ट कंडीशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कई लोगों का सवाल रहता है कि अगर हम एक दिन टास्क मिस कर दे तो क्या होता है। तो फ्रेंड, अगर आप जिस दिन टास्क नहीं देखोगे उस दिन खुद की इनकम नहीं मिलेगी, टीम की एडव्यू की इनकम मिलेगी, लेकिन अगले दिन की आपकी खुद की और टीम एडव्यू की दोनों की इनकम नहीं मिलेगी। यहाँ पर एक दिन की पेनल्टी लगती है, ठीक है। जिस दिन आपने टास्क नहीं देखा उस दिन खुद की इनकम नहीं मिलेगी, टीम एडव्यू की इनकम मिलेगी, लेकिन नेक्स्ट डे की खुद की और टीम की दोनों के एडव्यू की इनकम नहीं मिलेगी अगर नेक्स्ट डे आप टास्क देखोगे तो भी, क्योंकि आपने पिछले दिन का टास्क नहीं देखा था। तो यहाँ पर सिर्फ दस मिनट का काम है, दस मिनट के लिए कभी अपना एडव्यू मिस ना करें। और टास्क डन होना मतलब आपने आज मान लीजिए एक्टिव टास्क है, उसमें से एक टास्क भी देख लिया तो फिर आपको पेनल्टी नहीं लगेगी अगले दिन की। आपने एक टास्क देख लिया मतलब आपका टास्क डन हो गया। सिर्फ एक टास्क देखोगे तो आपको पेनल्टी नहीं लगी, लेकिन ऐसा हो कि आपने एक भी टास्क नहीं देखा तो उस दिन आपको खुद की एडव्यू की अर्निंग नहीं मिलेगी, टीम की एडव्यू की अर्निंग मिलेगी, लेकिन नेक्स्ट डे की खुद की और टीम की एडव्यू की अर्निंग नहीं मिलेगी। नेक्स्ट डे आप टास्क देखोगे तो उस दिन नहीं मिलेगी, लेकिन फिर अगले दिन से कंटिन्यू हो जाएगी। ओके फ्रेंड, आपकी जो एक्टिव टास्क की अर्निंग है उसको कंटिन्यू रखना है तो आपको जो आपका पैकेज का पीरियड है, टाइम पीरियड, मान लीजिए सिल्वर है तो फोर्टी फाइव डेज़ है, गोल्ड है तो सेवेंटी टू डेज़ है, और अगर डायमंड है तो नाइन्टी डेज़ है। तो उसके बाद अगर आपको अपनी एक्टिव टास्क की अर्निंग कंटिन्यू रखनी है तो आपका अपने पैकेज को रिन्यूअल कराना ज़रूरी है। अगर आप पैकेज रिन्यूअल नहीं कराओगे तो जैसे आपका टाइम पीरियड ख़त्म होता है उसके बाद आपकी अर्निंग स्टॉप हो जाएगी। तो जैसे ही आपका पैकेज ख़त्म हो जाए उसके बाद एक्टिव टास्क की अर्निंग कंटिन्यू करने के लिए आपको पैकेज रिन्यूअल करवाना कंपलसरी है, मैंडेटरी है, ज़रूरी है। ओके फ्रेंड्स, आपका विड्रॉल लेने के लिए आपके डायरेक्ट में यानी कि आपके फर्स्ट लेवल में आपका जो भी पैकेज है उसी पैकेज से, मान लीजिए आपका सिल्वर है तो 124 वाली आईडी, मान लीजिए आपका गोल्ड है तो हज़ार रुपये वाली आईडी, और मान लीजिए आपका डायमंड है आपका पैकेज तो चौबीस सौ वाला यानी कि डायमंड आईडी आपके डायरेक्ट में फर्स्ट लेवल पे आपको लगाना ज़रूरी है। जैसे आप सिर्फ एक आईडी कभी भी लगा दोगे अपने सेम पैकेज वाली आईडी अपने डायरेक्ट में अपने फर्स्ट लेवल में, उस दिन आप अपना जो भी विड्रॉल बना होगा वो पूरा का पूरा निकाल सकते हो। तो बहुत ही आसान है, इतनी बड़ी दुनिया में एक आईडी सेम पैकेज की एक नहीं, मेरे ख्याल से तो बहुत सारी लग सकती है अगर आप में दम है मेहनत करने का, तो लोग सौ सौ आईडी लगा देते हैं। लेकिन विड्रॉ लगाने के लिए सिर्फ एक आईडी आपके डायरेक्ट में, आपके फर्स्ट लेवल में लगाना ज़रूरी है, जिससे आपकी टीम भी ग्रो करेगी, वो बंदा भी वर्क करेगा और आपकी टीम आगे कंटिन्यू भी करेगी। तो एक बहुत ही ज़बरदस्त और अच्छी कंडीशन है आपकी अर्निंग बढ़ाने के लिए। ओके फ्रेंड्स, ये जो कंडीशन है बहुत ही समझने वाली है कि आपके सातों लेवल से आपको अर्निंग कब मिलेगी। ठीक है फ्रेंड, तो यहाँ पर अच्छे से समझ लीजिए, आप ज्वाइन करते हो, आप टीम बनाते हो, उसमें आपको पहले, दूसरे और तीसरे लेवल की इनकम लेने के लिए आपके डायरेक्ट में फर्स्ट लेवल पे दो आईडी एक्टिव होनी चाहिए, वो चाहे किसी भी पैक से हो। आप अगर डायमंड मेंबर हो तो आपके फर्स्ट लेवल पे अगर कोई सिल्वर आईडी एक्टिव होती है 124 वाली, तो भी आपकी पहले, दूसरे और तीसरे लेवल की इनकम स्टार्ट हो जाएगी। मतलब आप किसी भी पैकेज में हो, आपके फर्स्ट लेवल में किसी भी पैकेज वाली अगर दो आईडी एक्टिव हो जाती है तो आपको पहले, दूसरे और तीसरे लेवल की इनकम स्टार्ट हो जाएगी। जब तक आपके फर्स्ट लेवल पे दो आईडी किसी भी पैकेज की एक्टिव नहीं है तो आपको सिर्फ सेल्फ की ही अर्निंग आएगी, पहले, दूसरे और तीसरे लेवल की इनकम नहीं आएगी। अब मान लीजिए फ्रेंड ये कंडीशन फुलफिल होगी, उसके बाद आपको तीसरे लेवल के बाद चौथे लेवल की इनकम लेने के लिए डायरेक्ट में तीन आईडी किसी भी पैकेज से एक्टिव होनी चाहिए। ओके, और पाँचवें लेवल की इनकम लेने के लिए डायरेक्ट पाँच आईडी किसी भी पैकेज की एक्टिव होनी चाहिए। और छठे लेवल की इनकम लेने के लिए डायरेक्ट सात आईडी किसी भी पैकेज की एक्टिव होनी चाहिए। और आपको सातवें लेवल की इनकम के लिए आपके फर्स्ट लेवल पे किसी भी पैकेज की दस आईडी एक्टिव होनी चाहिए। मतलब आप फर्स्ट लेवल अचीवर बन जाते हो तो आपको सातों सात लेवल की इनकम यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो पहला टारगेट यही रख लीजिए कि मुझे दस डायरेक्ट में किसी भी पैकेज की आईडी एक्टिव लगानी है, वो चाहे सिल्वर की हो, गोल्ड की हो, डायमंड की हो, आप चाहे किसी भी पैकेज में हो, लेकिन आपके फर्स्ट लेवल पे किसी भी पैकेज की अगर दस आईडी एक्टिव हो जाती है, मतलब आप फर्स्ट लेवल अचीवर बन जाते हो तो आपको अचीवर का रिवॉर्ड भी मिल जाएगा और आपको सातों लेवल की इनकम लाइफ टाइम के लिए ओपन हो जाएगी। तो पहला टारगेट ये दिमाग में रख के चले, ठीक है फ्रेंड्स। ये ज़बरदस्त कंडीशन है जिसमें आपको सेल्फ टास्क किए बिना भी टीम के एडव्यू की अर्निंग मिलेगी। जी हाँ फ्रेंड, एक लेवल होता है जब आपकी अर्निंग का लेवल उस लेवल तक पहुंच जाओगे आप, तब आपको सेल्फ के टास्क नहीं देखने हैं, सेल्फ टास्क देखने में आपको एक्सेप्शन मिल जाएगी, यानी कि मुक्ति मिल जाएगी, लेकिन टीम के एडव्यू की अर्निंग फिर भी आपको मिलेगी। मान लीजिए आपका पैकेज 124 का है, तो जब आपके टीम एडव्यू की अर्निंग 124 या उससे ज़्यादा हो जाए डेली की, तो आपको फिर खुद के टास्क नहीं देखने पड़ेंगे। उसी तरह अगर आपके गोल्ड पैकेज है तो आपकी अर्निंग पर डे अठारह एक हज़ार या उससे ज़्यादा हो जाती है टीम व्यू की, टीम एडव्यू की अर्निंग, तो उस दिन से आपको सेल्फ एडव्यू नहीं करना है, फिर भी टीम एडव्यू की अर्निंग मिलेगी। अगर आपका डायमंड पैकेज है और आपकी डेली की अर्निंग सिर्फ टीम एडव्यू से चौबीस सौ रुपये की हो जाती है, तो उस दिन से आपको फिर खुद टास्क नहीं देखने और फिर भी टीम एडव्यू की अर्निंग आपको मिलती रहेगी। तो ये ज़बरदस्त कंडीशन है, तो जल्द से जल्द आप इस मुकाम पर पहुंच जाए। अगर आपको सेल्फ एडव्यू नहीं करना है रोज़, फिर भी टीम एडव्यू की अर्निंग लेनी है तो ये ज़बरदस्त कंडीशन है उनके लिए। ओके फ्रेंड्स, अगर किसी ने रूल्स एंड रेगुलेशन का वायोलेशन किया, मान लीजिए किसी ने क्लोन ऐप से दो आईडी चलाने की कोशिश की या तो फिर फेक वर्क किया या कोई किसी भी किस्म की हैकिंग करने की कोशिश की, तो इस केस में उसकी आईडी ब्लॉक कर दी जाएगी और उसकी जो सारी अर्निंग है वो ज़ीरो कर दी जाएगी, और वो भी बिना कुछ बताए, बिना कुछ इंटीमेशन दिए, ठीक है। और इसके तहत आप पर लीगल एक्शन भी लिए जा सकते हैं और इस लीगल एक्शन का जो भी डिसीजन होगा वो होगा, सारा जो डिस्प्यूट है वो हरियाणा कुरुक्षेत्र जुडिक्शन में उसका फैसला आएगा। तो कोई किसी भी प्रकार का फेक वर्क ना करे, कंपनी लीगल तरीके से वर्क करना चाहती है, क्योंकि कंपनी लाइफ टाइम चलेगी तभी जब लीगल तरीके से वर्क करेगी। कंपनी पूरा लीगल तरीके से वर्क कर रही है तो हम भी पूरे लीगल तरीके से वर्क करें, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करें। बस मेहनत करोगे तो यहाँ पर फ्रेंड लाखों करोड़ों कमाना बहुत ही आसान है। हमको सिर्फ ईमानदारी के साथ यहाँ पर मेहनत करनी है, किसी भी प्रकार का फेक वर्क वगैरह नहीं करना है, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर सक्सेस मिलेगी फ्रेंड। तो ये थे सारे रूल्स एंड रेगुलेशन, इसको बहुत अच्छे से दिमाग में उतार लीजिए ताकि आप भी क्लियर हो जाए, अपनी टीम को भी क्लियर करवा सके, कोई किसी भी किस्म का कोई कन्फ्यूजन ना हो। Okay friend, all the best, be positive always. J Rsgio24.